भदनपुरा भटूरा मार्ग को लेकर प्रशासन और सरकार दोनों मिलकर किसानों के साथ कर रही धोखा। जिला कलेक्टर को मुआवजा देने के लिए किसानों के साथ मिलकर विश्वनाथ सिंह तिवारी ने दिया ज्ञापन। मध्य प्रदेश के satna जिले मैहर तहसील का मामला, जो कि मैहर के भदनपुरा भटूरा मार्ग का है, जो किसानों को जहां एक तरफ कोरोना से हमला किया हुआ है, वहीं दूसरी तरफ प्रशासनिक अधिकारी और सरकार कहर बनकर टूट रही है। वो आज किसान को जिस तरह सरकार और प्रशासन दोनों मिलकर पूरी तरह बर्बाद करने के लिए कमर कसे हुए हैं, ये बातें समाज सेवी विश्वनाथ सिंह तिवारी ने जिला कलेक्टर satna को किसानों के साथ लेकर किसानों की व्यवस्था को बताकर ज्ञापन दिया। वहीं किसानों के दर्द की कथा नहीं, व्यवस्था के बारे में बताई कि मामले में अहम रोल एसडीएम मैहर, नायब तहसीलदार बदेरा, पटवारी सौखीलाल रावत ने खेला है, जो सड़क का निर्माण कार्य की स्वीकृति भदनपुरा से भटूरा तक मार्ग का है, जो कि मध्य प्रदेश रोड एमपीआरडीसी के द्वारा स्वीकृत हुई है, जिसका निर्माण कार्य सरेरा से प्रारंभ किया गया है। सड़क की भूमि का कोई भी भू अर्जन नहीं किया गया। सड़क बनाने के लिए किसानों को कोई भी मुआवजा नहीं दिया गया है। बिना कोई क्षतिपूर्ति दिए हुए निर्माण कार्य चालू कर दिया गया है, जिसमें तमाम किसान भूमिहीन होकर बेरोजगार है व किसानों का परिवार जहां दर दर की ठोकरें खाने के लिए मजबूर है, वहीं कुछ प्रशासनिक अधिकारियों की मनमानियों से इस रोड निर्माण के अंतर्गत आने वाले गांव के किसान जैसे अजमाइन, बदनपुर, सलाइया, घोरबई, बंदी, आमगार, बैरा, शरेड़ा, जिराहत आदि गांव को किसान प्रभावित हुए हैं। वो बदनपुरा से भटूरा मार्ग में जहां समस्त गांव के 300 किसानों की जमीन रोड में फंसी हुई है, जो अभी नौ किसानों द्वारा व्यवहार न्यायालय मैहर में दीवानी द्वारा प्रस्तुत है या दावा प्रस्तुत होने के बाद एसडीएम मैहर द्वारा दावे के विचरण में रहते हुए व्यवहार न्यायालय में दावा प्रस्तुत करने वाले सभी नौ किसानों की जमीन के खसरों पर तारीख 10 जून 2020 को सड़क दर्ज कर दी गई है। वह सड़क का कार्य भी चालू कर सैकड़ों किसानों की जमीन पर मुरीम खड़ी फसल पर बिछा दी गई। वह एक दिन ही में ही पटवारी, तहसीलदार व एसडीएम साहब मिलकर बिना किसानों की उपस्थिति में ही वो बिना सीमांकन किए हुए खसरे में रोड दर्ज करा दी गई। वहीं सैकड़ों किसान ऐसे भी हैं जिनके पास शासन को नोटिस या दावा प्रस्तुत करने के लिए पैसे नहीं हैं, वो किसान भूखे मर रहे हैं। ऐसे ही तेरह और किसान द्वारा समाज सेवी विश्वनाथ सिंह जी के द्वारा जिला कलेक्टर satna को उचित मुआवजा दिलाने के लिए ज्ञापन सौंपा है। एमपीआरडीसी से रोड को बनाने का ठेका पीडी अग्रवाल कंस्ट्रक्शन कंपनी ने रखी है। वो पीडी कंस्ट्रक्शन कंपनी ने जो कि 16 मीटर चौड़ी सड़क बनानी है, वो फिर किसानों को ही जमीन से पाँच फीट जमीन प्रधानमंत्री पेयजल योजना में देनी होगी। वो साथ ही पाँच फीट जमीन डिजिटल india के केवल बिछाने के लिए देनी होगी। अच्छी बात है, जनता की सुविधा के लिए प्रशासन और सरकार का एक अच्छा कदम है जो स्वागत योग्य है, परंतु क्या किसानों को बर्बाद करने के बिना मुआवजा दिए हुए किसानों की जमीन छीनी जाए? किसान के बच्चे के मुंह में निवाला छीन कर रोड बनाना चाहिए? जी हम नहीं मानते कि सरकार की एक गाइडलाइन है कि अगर सरकार को देश के किसी भी नागरिक का, चाहे मकान हो या किसान का खेत, सरकार उचित मुआवजे किसान को देकर वह जमीन सरकार ले सकती है, परंतु यहाँ पर किसानों का अभी तक फूटी कौड़ी तक नहीं मिली है और किसानों के खसरे में रोड दर्ज कर रोड का काम चालू कर देना यह एक गंभीर मुद्दा है, जिसे अगर जल्द से जल्द नहीं सुलझाया गया तो ग्रामीणों में बहुत ज्यादा असंतोष व्याप्त है। vindhya samachar के लिए satna से चेतन गर्ग की रिपोर्ट।